नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत कुमार मिश्रा आप सभी का शुद्ध सनातन में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। देश में तमाम हिंदू महिलाएं Vat Savitri का व्रत रखती हैं। सावित्री, सती, द्रौपदी, सीता, कुंती, तारा, ये सभी सनातन धर्म में पूजनीय स्त्रियां मानी गई हैं। इन देवियों की पूजा पूरे संसार में की जाती है और इन्हें प्रातः स्मरणीय नारियां भी कहा गया है। यानी अगर आप प्रतिदिन सुबह उठ करके इन नारियों का ध्यान करते हैं तो आपको पुण्य की प्राप्ति होती है। लेकिन आधुनिक विचारकों ने सती सावित्री होने का अर्थ अबला नारी लगा लिया है, कमज़ोर नारी मानते हैं। कहते हैं वो तो सती सावित्री है, सीधी सादी सी है, गाय टाइप है, इसलिए जो ये जो परिभाषा है ये आधुनिक काल की देन है। ये भी माना जाता है कि सावित्री जो थी वो अपने पतिव्रत धर्म के वजह से ही उन्होंने अपने पति सत्यवान को मृत्यु के बाद भी पुनः जो है ना उन्हें जीवित करवाने में सफलता प्राप्त की थी। ये विचारधारा भी जो है कि पतिव्रत धर्म जो है वही एकमात्र कारण था, ये भी पूरा जो है सच को नहीं बतलाता है। दरअसल सती सावित्री, सीता, द्रौपदी ये सभी बहुत ही सक्षम नारियां थीं। ये सभी अपने पति या अपने पुत्रों या अपने परिवार या संसार के लिए किसी भी से भी लड़ सकती थी, किसी को भी पराजित कर सकती थी। ये सभी बहुत ही सक्षम और सबल नारियां थीं। आज मैं आपको सावित्री देवी के बारे में बताऊंगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आएगा तो आप इसे ज़रूर लाइक करेंगे और अगर आपको हमारा चैनल पसंद आएगा तो आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो आज हम बात करेंगे सावित्री देवी के बारे में। सावित्री सत्यवान की कथा तो आप सभी ने सुनी होगी कि आ, सावित्री आ, जो थी आ, उन उनको कोई विवाह उनका नहीं हो रहा था, तो उन्होंने स्वयं ही जो है सत्यवान को चुना और सत्यवान के पिता जो थे वो अंधे थे और उनका राज्य जो है छीन लिया गया था, वो जंगल में रहते थे। और सावित्री के ससुर जो थे वो जंगल में तपस्वी की भांति रह रहे थे और सत्यवान वो उनके साथ ही रहते थे। सावित्री ने जो है सत्यवान को इसलिए भी पति के रूप में चुना क्योंकि सावित्री जो थी वो ब्रह्मा की पत्नी सावित्री या जिन्हें गायत्री भी कहते हैं उनके ही अवतार मानी जाती हैं। तो उनका तेज इतना अद्भुत था कि कोई भी पुरुष जो है उनके सामने टिक नहीं पाता था और इस वजह से उनका विवाह नहीं हो पाता था। तब हार कर उनके पिता ने कहा कि तुम स्वयं ही अपने पति की तलाश करो, और वो जब जंगल में जाती हैं और उन्हें सत्यवान मिलते हैं तो वो सत्यवान से विवाह करने को तैयार होती हैं। लेकिन देवर्षि नारद जाकर के सत्य सावित्री के पिता को बताते हैं कि सत्यवान की उम्र बहुत ही कम है और एक खास तिथि के दिन उसकी मृत्यु हो जाएगी।
सत सावित्री को ये बात पता होती है, फिर भी वो सत्यवान से विवाह करती हैं। एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि ये जानते हुए भी सावित्री स्वयं निर्णय लेती हैं, क्योंकि प्रेम जो है वो उनके जीवन का आधार होता है और सत्यवान से वो प्रेम करने लगती हैं। तो एक तो ये बात है और दूसरी बात ये है कि जब एक सावित्री और सत्यवान का विवाह होता है तो सावित्री अपने ससुर जो अंधे ससुर और सास हैं उनकी सेवा करते हैं। सत्यवान का के बहुत ही करीब रहती हैं, उनका बहुत ध्यान रखती हैं, पल पल का उनके किस चीज़ की क्या ज़रूरत है उसका ध्यान रखती हैं। लेकिन जिस दिन सावित्री को पता होता है कि आज सत्यवान की मृत्यु हो जाएगी तो उस दिन वो व्रत करती हैं। सत्यवान को असहनीय पीड़ा होती है, उनको सरदर्द होता है और अचानक वो अचेत हो जाते हैं, बेहोश हो जाते हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है। सावित्री देखती है कि सत्यवान के शरीर के पास कोई एक पुरुष खड़ा है। वो पूछती है कि आप कौन हैं? तो वो पुरुष बताते कि मैं यमराज हूँ। तो सावित्री पूछती हैं कि आप यहाँ क्यों आए हैं? तो उन्होंने कहा मैं सत्यवान की आत्मा या उसके जीव को ले जाने के लिए आया हूँ। तो सावित्री पूछती हैं उनसे कि आमतौर पर यमदूत आते हैं लेने के लिए, आप क्यों आए हुए हैं स्वयं? तो यमराज कहते हैं कि सत्यवान बहुत ही पुण्यात्मा था और पुण्यात्माओं की आत्मा को लेने के लिए मैं स्वयं आता हूँ, तो इसीलिए मैं तुम्हारे पति की आत्मा को ले जाने के लिए आया हूँ। इसके बाद यमराज जो है सत्यवान की आत्मा को उसके शरीर से निकालते हैं और ले जाने लगते हैं। सावित्री भी पीछे पीछे आने लगती है। तो यमराज पूछते कि तुम? सावित्री बोलती है कि नहीं, किसी भी पत्नी का जो स्थान होता है <clears throat> जहाँ उसके पति होते हैं वहीं होता है, इसलिए मैं अपने पति के पीछे पीछे ही जाऊंगी। यमराज थोड़े से चौंक जाते हैं, वो कुछ बोल नहीं पाते हैं। सावित्री अपने तेज के बल पे यमराज के पीछे पीछे चलती हैं। तो यमराज जो है को थोड़े से आगे चलने के बाद सावित्री कहती हैं कि ऐसा सनातन सिद्धांत है, सनातन धर्म में ऐसा नियम है कि किसी के साथ भी सात कदम कदम अगर आप चलते हैं, सात कदम अगर आप चल लेते हैं तो उससे आपकी मित्रता हो जाती है। और आप तो जानते हैं यमराज हैं, धर्मराज हैं, आप तो मित्रता की कीमत जानते होंगे। यमराज निरुत्तर हो जाते हैं। यमराज बोलते हैं कि उसकी कीमत मैं क्या अदा करूं, मैं तुम्हें यही कह सकता कि तुम एक वरदान मांग लो मुझसे। तो सावित्री जो है यमराज से वरदान मांगती हैं कि उनके जो अंधे ससुर हैं उनका अंधापन दूर हो जाए। इसके बाद फिर यमराज आगे बढ़ते हैं, सावित्री फिर पीछे पीछे चलने लगती हैं। तो यमराज पूछते हैं अब क्यों पीछे पीछे चल रही हो? तो सावित्री कहती हैं कि मित्रता तो हमारी आपकी हो गई है और मित्रता जो का तो आधार जो है प्रेम और विश्वास होता है। तो प्रेम और विश्वास में कुछ तो प्रतिदान होता है, कुछ तो gift and give and take होता है। तो यमराज फिर निरुत्तर हो जाते हैं। यमराज बोलते हैं कि अच्छा तुम दूसरा वरदान मांग लो। तो वो जो सावित्री हैं वो बोलती हैं कि मेरे ससुर का जो खोया हुआ राज्य है वो पुनः प्राप्त हो जाए। यमराज ये भी वरदान दे देते हैं। इसके बाद फिर जो है यमराज आगे बढ़ते हैं और सावित्री उनके पीछे पीछे चलती हैं। यमराज पूछते हैं अब क्या हो गया, अब क्यों पीछे पीछे आ रही हो, मैंने तुम्हें दो वरदान दे दिए। तो सावित्री कहती हैं कि जब बहुत दूर तक साथ चलते हैं और कोई सत्पुरुष हो, कोई बहुत ही महान पुरुष हो, तो साथ साथ चलते चलते मित्रता भी होती है, प्रेम बढ़ता है और ये प्रेम फिर सत्संग में बदल जाता है। तो सत्संग जो जो है सत्पुरुषों के द्वारा किया जाता है और सत्पुरुष तो बड़े दयावान होते हैं, तो दया करते हैं अपने साथ रहने वालों पे, तो आप भी कुछ दया करें। तो यमराज फिर से जो है निरुत्तर हो जाते हैं। यमराज बोलते हैं अच्छा तुम एक और वरदान मांग लो, तुम तीसरा वरदान भी मांग ही लो। तो सावित्री के पिता को कोई भी संतान सावित्री के अलावा नहीं थी, उनके कोई भी पुत्र नहीं थे। तो सावित्री कहती कि मेरे पिता को भी सौ पुत्र प्राप्त हों। यमराज बोलते हैं चलो ये भी दिया, ये भी वरदान दे दिया, तथास्तु कह दिया यमराज ने, और यमराज फिर आगे बढ़ पड़े। सावित्री फिर पीछे पीछे चलने लगी। तो यमराज बोलते हैं कि देखो मैंने तुम्हें तीन वरदान दे दिया है, अब तुम पीछे पीछे क्यों आ रही हो? तो यमराज फिर आगे चल पड़ते हैं। यमराज बोलते हैं कि अब तो मैंने तुम्हें तीन वरदान दे दिए हैं, अब तुम्हें तुम क्यों पीछे पीछे आ रही हो? तो सावित्री कहती है कि जो संत होते हैं वो सबसे प्रेम करते हैं, शत्रु पे भी दया करते हैं, तो आप कुछ और दया कीजिए हम पे। तो यमराज बोलते हैं चलो तुम चौथा वरदान ही मांग लो, आ, लेकिन कम से कम अब तो रुक जाओ। तो सावित्री कहती है कि मुझे सत्यवान से सौ पुत्र की प्राप्ति हो, तो लेकिन दाम्पत्य सुख भी मिलता रहे, दाम्पत्य सुख से प्राप्त हो। तो यमराज बोलते हैं कि ठीक है, ये वरदान भी मैं तुम्हें देता हूँ। तो सावित्री कहती है कि बिना सत्यवान के जीवित हुए तो मुझे दाम्पत्य सुख प्राप्त होगा नहीं और दाम्पत्य सुख से सौ पुत्र भी प्राप्त नहीं होंगे, तो आप सत्यवान को जीवित कर दीजिए। यमराज हार जाते हैं। यमराज बोलते हैं चलो मैं सत्यवान को फिर से जीवित कर देता हूँ। ये कथा जो है महाभारत के वन पर्व में दी गई है और इस कथा से कई बातों का पता चलता है। एक तो ये कि सावित्री केवल तपस्विनी नारी नहीं थी, उन्होंने अपने पातिव्रत धर्म के वजह से ही सत्यवान को प्राप्त नहीं किया था, बल्कि उन्होंने सत्यवान को अपनी बुद्धिमानी से प्राप्त किया था, यमराज को निरुत्तर करके प्राप्त किया था। और यमराज जो हैं वो कोई सामान्य देवता जैसा कि टीवी सीरियलों में एक मजाक के रूप में दिखाया जाता है कि वो भैंसे पे सवार हैं और बहुत सारे व्यंग और बहुत सारे कॉमेडी चीज़ें भी लिखी जाती हैं। यमराज दरअसल धर्मराज हैं और वो बहुत ही ज्ञानी हैं। चार लोकपाल, इंद्र, वरुण, कुबेर और यमराज हैं। यमराज दक्षिण दिशा के अधिपति माने जाते हैं। यमराज जो हैं बहुत महान वीर हैं, इसलिए वाल्मीकि रामायण में यमराज जो हैं उनकी तुलना श्री राम से की गई या श्री राम की तुलना यमराज से की गई है। उनके यमराज के क्रोध से श्री राम की तुलना की गई है। तो यमराज बहुत बड़े वीर भी हैं, बहुत बड़े ज्ञानी भी हैं और नचिकेता यमराज संवाद में भी यमराज उन्हें मृत्यु का रहस्य बताते हैं और यमराज नचिकेता को ज्ञान देते हैं। सावित्री के साथ भी यमराज जो है लगातार संवाद करते हैं, लेकिन सावित्री जिस नचिकेता को यमराज ने ज्ञान दिया था, उन्हीं यमराज को अपने बुद्धि से, अपने ज्ञान से सावित्री पराजित कर देती है और अपने पति को पुनः प्राप्त कर देती है। तो सावित्री की कथा किसी कमज़ोर नारी की कथा नहीं है। आप जो भी स्त्रियाँ Vat Savitri का व्रत करती हैं वो इस बात को ज़रूर ध्यान रखें कि अपने पति, अपने कुटुंब, अपने परिवार के लिए नारियाँ किस हद तक जा सकती हैं, अपनी बुद्धिमानी का किस प्रकार से प्रयोग कर सकती है और उन्हें भी कभी भी परिवार में कोई संकट आए तो उन्हें भी अपनी बुद्धिमानी से निर्णय लेना चाहिए और सावित्री से सीख लेनी चाहिए। इसी प्रकार सीता जो हैं वो इतनी सबल नारी हैं कि वाल्मीकि रामायण में वो राम का कई बार प्रतिवाद भी करती दिखती हैं। अरण्य कांड में ही जब राम राक्षसों का विनाश करने के की प्रतिज्ञा ले लेते हैं तो सीता उनका प्रतिवाद करते हुए कहती हैं कि आपकी राक्षसों को से तो कोई डायरेक्ट दुश्मनी है नहीं, तो आपने क्यों ले लिया। इस पे सीता उन्हें एक कहानी भी सुनाती हैं। हालांकि श्री राम जो है उन्हें बहुत प्रेम से समझा देते हैं। द्रौपदी भी एक बहुत ही सबल नारी हैं और द्रौपदी जब उनका चीर हरण हो रहा था उस समय भरी राजसभा में उन्होंने भीष्म, धृतराष्ट्र, द्रोणाचार्य, कर्ण, दुर्योधन, पांडव, इन सभी के समक्ष एक बहुत बड़ा प्रश्न उपस्थित कर दिया था कि क्या मैं धर्म के द्वारा जीती गई हूँ, और यहीं से इस सवाल का कोई उत्तर नहीं दे पाता और यहीं से पूरे महाभारत की जो है का टर्निंग पॉइंट हो जाता है और यहीं से पूरी महाभारत की कथा एक नई दिशा में मुड़ जाती है। तो आज से आप ये मान लें कि सती सावित्री होना कोई कमज़ोर होना नहीं है। स्वयं सती जो भगवान शिव की पहली पत्नी थी, वो अपने प्रेम की वजह से अपने पिता से लड़ जाती हैं और शिव जी का अपमान बर्दाश्त नहीं कर पाती और वो आत्मदाह कर लेती हैं और उनका जो जो प्रेम है अपने पति के प्रति वो भी अपने आप में बहुत अनुकरणीय है। वो विवाह भी अपने पिता के विरोध से जाकर करती हैं और भगवान शिव से करती हैं और आत्मदाह भी तब करती हैं जब उन्हें उनके पति की निंदा सुनना पड़ता है तब। तो सती सावित्री होना कोई अबला होना या कमज़ोर होना नहीं है, बल्कि सती सावित्री होना एक बहुत ही सबल और बुद्धिमान नारी होने का पर, परिचायक है। तो मैं आपको आ, सभी को जो खासकर नारियां हैं उन सभी को Vat Savitri व्रत की बहुत बहुत बधाई देता हूं और मैं उन सभी से आग्रह करता हूं कि अगर उन्हें हमारा वीडियो पसंद आता है तो उसे ज़रूर लाइक करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज आ, के लिए इतना ही, मैं फिर नए वीडियो के साथ आऊँगा। तब तक के लिए आप सभी को मेरा बहुत बहुत नमस्कार।